कोरोना वायरस के चलते लोगों के मन में डर हमेशा बना रहता है कि कहीं वो कोरोना वायरस से पीड़ित तो नहीं हो गए। लेकिन जब आपको पता चले कि आप कोरोना वायरस से पीड़ित हो चुके हैं और दूसरी जगह चेक कराने पर आपको पता चले कि आप कोरोना वायरस से पीड़ित नहीं हैं, तो आपको कैसा लगेगा? नमस्कार, मैं हिना श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं Pragati Media. यूपी के कानपुर की नामचीन ज्ञान पैथालॉजी लैब में कोरोना नेगेटिव को पॉजिटिव बताने का खतरनाक खेल पकड़ा गया है। इस लैब से पॉजिटिव बताए गए 30 लोग सरकारी जांच में नेगेटिव मिले हैं। इस खुलासे से सनसनी मच गई है। डीएम ने इस घटनाक्रम का खुलासा करते हुए सीएमओ को रिपोर्ट दर्ज कराने का आदेश दिया है। डीएम आलोक तिवारी और सीएमओ डॉक्टर अनिल कुमार मिश्रा ने एक मरीज की शिकायत पर स्वरूप नगर स्थित ज्ञान पैथोलॉजी लैब पर छापा मारा था। लैब की शिकायत एक मरीज ने की थी, जिसे युगांडा जाना था। उसने लैब में जांच कराई और उसे पॉजिटिव रिपोर्ट मिली। उसने दूसरी लैब में भी जांच कराई थी, जहां वो नेगेटिव निकला। उसे कोई लक्षण भी ना था। उसने लैब की शिकायत की। डीएम खुद जांच करने पहुंचे तो पता चला कि वहां कई मरीजों के नाम, पते और मोबाइल नंबर गलत दर्ज हैं। डीएम आलोक तिवारी ने कहा कि गलत रिपोर्ट देना, पॉजिटिव मरीजों के पूरे एड्रेस ना लिखना, ज़्यादा पैसा लेना जैसी शिकायतें सही मिली तो लैब सील कर दी गई थी। एडीएम सिटी की निगरानी में तीन सदस्यीय जांच कमेटी बनाई गई, जिसमें दो एसीएमओ शामिल किए गए थे। जांच कमेटी ने विस्तृत पड़ताल की है। जांच में 20 सितंबर से तीन पूर्व की सभी कोरोना जांचों के रिकॉर्ड लिए। कमेटी ने उन सभी मरीजों की दोबारा जांच की है। उसी जांच में 30 पॉजिटिव मरीज नेगेटिव मिले हैं। आलोक तिवारी ने कहा कि ज्ञान पैथोलॉजी ने 30 लोगों को कोरोना पॉजिटिव बताया था। उनके दोबारा सैंपल लिए गए तो आरटीपीसीआर जांच कराई गई, सभी नेगेटिव मिले। संभव है कि दो तीन ऐसे मरीज हो जो स्वस्थ हो गए हों, पर पूरे 30 पॉजिटिव 6 दिन के नेगेटिव कैसे हो सकते हैं? सीएम को मुकदमा दर्ज करने का आदेश दिया गया है। वहीं डॉक्टर अरुण कुमार, संचालक ज्ञान पैथोलॉजी का कहना है कि तीन दिन में पॉजिटिव मरीज नेगेटिव हो जाते हैं। जांच रिपोर्ट आईसीएमआर की गाइडलाइन से मरीजों को दी जा रही है। जिस तरह दोबारा मरीजों को क्रॉस जांच की गई है, उसमें मानकों का पालन हुआ या नहीं यह हम नहीं कह सकते हैं। फिर भी हम मानने को तैयार है कि डाटा फीडिंग में गड़बड़ी हो सकती है। रिपोर्ट में किसी तरह की त्रुटि की गुंजाइश नहीं है। धन्यवाद।